श्टार pipeline के शो अनुपमा के आने वाल एपिस्वड में हमें बहुत सारा duż ड्रामा और ट्रिष्ट देखने को मिलेगा जैसा कि शो के आज के एपिसोड में हमें बता चल जाता है कि राहुन लेहीड अनुपमा के डिश में कोकरोज डाले थे जिससे राणपमा राहुल पर बहुत जादा गुसा करती है कि वो ऐसा उसके साथ कैसे कर सकता है कि उनका रेस्टरेंट उसकी हरकतों से उसने बंद करवा दिया और अनुज राहुल से कहता है कि वो यूएस जाकर ये एकसेप्ट करेंगी उसने ही डिश में कॉक्रोश मिलाई थी गुलाटी के कहने पर और अनुपमा उसे कहती है कि अब उसे किसी भी हालत में माफी नहीं मिल सकती और वही तोशू अनपमा पर बहुत गुसा करता है कि उसके लाग समझाने के बावजूद भी उसका किसी ने विश्वास नहीं किया और अन्पमा तोशु से माफी माँगती है कि वनराज आकर अन्पमा को बहुत बुरा भला कहता है कि वो कैसी माँ है कि उसने अपने बेटे पर शक किया और अब अन्पमा ये फैसला करती है कि वो ये लड़ाई जरूर लड़कर रहेगी और अपने और इस रेस्टरेंट पर लगा दाग वो जरूर मिटाएंगी कि तभी यश्टीब और बीजी भी वहां आ जाते है जिसे देख अन्पमा बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और बीजी और यश्टीब दोनों अन्पमा से माफी मांगते है कि जिस मौके पर उन्हें उनका साथ देना चाहिए था लेकिन उन्होंने भी अन्पमा पर इल्जाम लगाए और दोनों ही हाद जोर कर अन्पमा से माफी मांगते है और अन्पमा उन्हें माफ कर देती है और अब ये फैसला करते हैं कि अब वो साथ में मिलकर ये लड़ाई लड़ेंगे लेकिन अनुज यश्रीप को वहाँ देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और अब शो के आने वाले एपिसोड में ये देखना बहुत ज़ादा दिन चस्पोगा कि आखिर अनपमा इन सारी लड़ाईयों से कैसे सामना कर पाती हैं टेवी से जुरी बाकि सारी खबरों के लिए देखते रहे हैं और सब्सक्राइब किजिए हमारे चैनल को